Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Design। Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कॉलर वाले blouse की कटिंग। तो जैसे कि आप लोगों को पता है, हम लोगों की बेसिक silaiclasses चल रही हैं, जिसमें हम लोगों ने blouse की उनतीस क्लास कंप्लीट कर लिया है। ये हमारी तीसवीं क्लास है। तो आज के दिन हम लोग कॉलर वाले blouse को बनाना सीखेंगे। हम लोगों ने सिंपल blouse और अस्तर वाले blouse कैसे बनते हैं, सिंपल सिंपल सारा कुछ हमने सीख लिया है। तो चलो आज हम लोग कॉलर वाले blouse की कटिंग कैसे करते हैं ये भी सीख लेते हैं। तो देखो, ये जो मैंने कपड़ा लिया हुआ है ये आधा मीटर का है। तो मुझे यहाँ पर फुल स्लीव्स भी बनाना है और कॉलर भी लगाना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें आधा मीटर में नहीं होगा, तो इसके लिए मैंने आधा मीटर का कपड़ा और लिया है जिसकी मैं स्लीव्स बनाऊंगी। और आधा मीटर यहाँ से हम लोग फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट कंप्लीट करेंगे, कॉलर कंप्लीट करेंगे और आधे मीटर से हम यहाँ पर स्लीव्स कंप्लीट करेंगे, क्योंकि ये हेल्दी लेडीज़ का blouse है, ठीक है। तो चलो हम लोग फ्रंट अपने blouse की पहले फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की कटिंग कर लेते हैं। तो जो हमने आधा मीटर का कपड़ा लिया हुआ है, आप जो भी फुल स्लीव्स का बना रहे हो या फिर हाफ स्लीव्स का बना रहे हो, तो लेकिन फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की कटिंग सेम इसी तरह से करनी है जैसे मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी, ठीक है। तो चलो हम यहाँ पर सबसे पहले अपने दोनों फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट के साथ में कटिंग कर लेते हैं। तो ऊपर की साइड जो कपड़ा है ये हमारा बैक पार्ट है। तो देखो, जो हमारा अंदर की साइड कपड़ा होगा ना, ये हमें सीधा साइड रखना है और ये हमारा उल्टा साइड रखना है। कपड़े का उल्टा साइड ये है और कपड़े का सीधा साइड ये अंदर है, ठीक है। ऐसे हमने कपड़े को रखा हुआ है। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से इसको हमने डबल फोल्ड में करके रखा हुआ है। ये हमारा कपड़े का बंद भाग है, ये खुला भाग है। तो अब हम लोग बैक पार्ट की लेंथ लेंगे। तो जो ऊपर की साइड हमारा कपड़ा रखा हुआ है ये हमारा बैक पार्ट है और नीचे की साइड हमारा फ्रंट पार्ट है। तो जो हमने कपड़े को जैसे फोल्ड किया, तो देखो ये हमारा उल्टा साइड है और ये अंदर की साइड हमारा सीधा साइड है कपड़े का, ठीक है। ऐसे हमने फोल्ड करके इसको रखा हुआ है। अब रखने के बाद यहाँ पर हमको अपनी लेंथ लेनी है बैक पार्ट की। तो बैक पार्ट की हम लेंथ कितनी लेंगे, जितनी भी आपको blouse तैयार रखना है। जैसे कि यहाँ मुझे चौदह इंच का blouse तैयार रखना है, तो यहाँ पर हम लोग देखो नॉर्मल blouse बनाते थे तब हम लोग डेढ़ इंच बैक पार्ट में प्लस करके लेते थे, लेकिन यहाँ पर हमको हाफ इंच और एक्स्ट्रा लेना है क्योंकि यहाँ पर हमारा ऊपर शोल्डर और ऊपर की साइड को चढ़ता है, तो इसलिए हम हाफ इंच प्लस करके लेंगे। तो कितना आएगा हमारा, साढ़े सोलह इंच आएगा। तो अब हम लोग बैक पार्ट की साढ़े सोलह इंच पर यहाँ पर कपड़ा ले लेंगे। तो इस तरह से ये हमने इसको इतना ही फोल्ड करना है जितना आपको लेना है। तो ये हमारा साढ़े सोलह इंच है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखो, अब हम लोग फ्रंट पार्ट की लेंथ कैसे लेंगे। तो फ्रंट पार्ट में हमें देखो बेल्ट के साथ में अगर बनाना है blouse को, तो फिर हम यहाँ पर ढाई इंच प्लस करके लेंगे। तो यहाँ पर हमारा चौदह इंच का blouse है, तो हमारा यहाँ पर ढाई इंच हम प्लस करेंगे तो कितना आएगा हमारा, साढ़े सोलह इंच आएगा। तो फ्रेंड्स देखो, ये हमारा जो साढ़े सोलह इंच आया है, तो साढ़े सोलह इंच हमने बैक पार्ट भी लिया है और साढ़े सोलह इंच हमें फ्रंट पार्ट भी लेना है, यानी कि हमें अपने कॉलर वाले blouse में फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों की लेंथ बिल्कुल बराबर लेनी है। अब हम क्या करेंगे, इसको यहीं से कट कर लेंगे और जो नीचे कपड़ा हमारा बचेगा यहाँ से हम अपनी कॉलर निकाल लेंगे, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ से बराबर से कट कर लेती हूँ। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने इसे कट कर लिया है। अब ये जो नीचे से हमारा कपड़ा बचा हुआ है यहीं से हमारी कॉलर बन जाएगी, तो इसको अभी साइड में रखना है। अब जो हमने इस कपड़े को ऐसे निकाला है, इसके बाद फिर से हमको इसको एक बार ऐसे फोल्ड करना है, तो ये हमारे चार लेयर में कपड़ा हो जाएगा। और जो हमारा बैक पार्ट था वो हमारा अंदर चला गया है और फ्रंट पार्ट ऊपर आ गया है। तो बस इसको अच्छे से बराबर से रख देना है ऐसे। और रखने के बाद ये जो हमारा बंद भाग है कपड़े का उसको अपनी साइड को रखना है, खुले भाग को उधर को रखना है और बस ऐसे ही कपड़े को रखना है। अब हम यहाँ पर सारे नाप डालेंगे। तो हमने लंबाई तो निकाल ली कि किस तरह से हमें लंबाई लेना होता है। अब हम यहाँ पर बाकी कैसे नाप डालना है वो सीखेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर अपने गले के लिए निशान लगाएंगे। तो कॉलर वाला blouse है तो इसलिए हम यहाँ पर तीन इंच पर निशान लगाएंगे। अगर आप जैसे कोई बहुत ज़्यादा पतली लेडीज़ के बना रहे हो तो आप यहाँ पर कपड़े के बंद भाग से ढाई इंच ले लीजिएगा, तो ढाई इंच पर भी गला अच्छा बन जाएगा। लेकिन अगर तीन इंच पर लोगे तो थोड़ा सा गला क्या होता है हमारा बिल्कुल गले पे चिपका हुआ नहीं होता है, थोड़ा सा ऐसे गोलाई में रहता है तो ज़्यादा अच्छा रहता है। अगर आपको चिपका हुआ चाहिए तो आप ढाई इंच पर निशान लगाइएगा। अब हमने ये जो तीन इंच लिया हुआ है, इसके बाद यहीं से अपने गले की लेंथ लेनी है। तो फ्रंट पार्ट की लेंथ आपको उतनी लेनी है जितनी भी आपको गला तैयार रखना है, फ्रंट पार्ट का गला, ठीक है, उसमें से हाफ इंच प्लस करके लेना है। तो जैसे मुझे यहाँ पे तैयार रखना है गले को छः इंच, तो हम यहाँ पर हाफ इंच प्लस करके यानी कि साढ़े छः इंच पर ऐसे लाइन ड्रॉ करेंगे। ये हमने लाइन ड्रॉ किया। अब हम इसी निशान से इधर साइड को एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे और हाफ इंच पर ऐसे लाइन ड्रॉ करेंगे, गोलाई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमारा गला कंप्लीट हो गया है। अब गला कंप्लीट करने के बाद यहाँ पर हमें शोल्डर के लिए निशान लगाना है। तो कपड़े के बंद भाग से हम साढ़े सात इंच लेते हैं। तो देखो अगर हम लोग नॉर्मल blouse बनाते हैं तो साढ़े पाँच इंच लेते हैं या फिर पाँच इंच लेते हैं, लेकिन यहाँ पर हम कॉलर वाला blouse बना रहे हैं, इसके लिए हमें यहाँ पर साढ़े सात इंच लेना है। अगर आप ज़्यादा मतलब कम साइज का बना रहे हो, बहुत हैवी साइज नहीं है, तो आप यहाँ पर सात इंच कर लीजिएगा बस, ठीक है। अगर हैवी साइज है तो साढ़े सात इंच कर लीजिएगा बस, इससे कम आपको नहीं लेना है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसकी लेंथ लेंगे। तो आर्म होल की लेंथ भी हमें यहाँ पर सात इंच लेनी है। देखो कपड़े के बंद भाग से हमने साढ़े सात इंच शोल्डर लिया, लेकिन आर्म होल हमें सात इंच लेना है। जैसे हम नॉर्मल blouse बना रहे थे तो यहाँ पर साढ़े छः इंच तक जा रहे थे। अगर आप यहाँ पर जैसे कम हाइट वाली लेडीज़ का बना रहे हो तो साढ़े छः इंच लगा सकते हो, वरना यहाँ पर आपको सात इंच ही लेना है। अब हम इसके बाद यहाँ पर इस तरह को एक लाइन ड्रॉ कर देंगे।
बस अब हम यहाँ पर अपने फ्रंट पार्ट में गोलाई कितनी पे करेंगे, तो यहाँ पर हमको एक इंच पर करना है और बैक पार्ट में डेढ़ इंच पर करना है। इस तरह से ये हमने निशान लगाया और यहाँ पर ऐसे ही गोलाई कर लेना है। तो ये निशान हमारा बैक पार्ट से कट होगा और जो अंदर के साइड हम डाउन करेंगे ये हमारा फ्रंट पार्ट से कट होगा। तो कट कैसे करना है ये हम कटिंग करते समय सीखेंगे। अब इसके बाद यहाँ पर हमको अपने सीने का नाप लगाना है। तो जितना भी आपका चेस्ट है, जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया ये हमारा चालीस साइज का blouse है, तो हम यहाँ पर कपड़े के बंद भाग से देखो जो भी साइज है आपका सीने का उसको हमें चार से डिवाइड करना है और यहाँ पर निशान लगा देना है। चार से हम डिवाइड क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये हमारे चार फोल्डे में कपड़े रखे हुए हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, दो इंच मार्जिन ले लेंगे। तो इस तरह से ये हमने दो इंच मार्जिन लिया। सेम ऐसे ही कमर का भी निशान लगाना है। तो जितना भी आपका कमर है तो कमर को हमें चार से डिवाइड करना है, यहाँ पे निशान लगाना है। तो ये मैंने नौ इंच पर लिया। इसके बाद यहाँ पे भी दो इंच हमें यहाँ पर मार्जिन ले लेना है। अब हम इन निशानों को ऊपर से नीचे वाले निशान को ऐसे मिला देंगे। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर दिया है, फिटिंग वाली और यहाँ पर मार्जिन वाली, ठीक है। अब इतना कंप्लीट करने के बाद यहाँ पर हमें बेल्ट के लिए निशान लगाना है। तो फ्रेंड्स अब हम यहाँ पर बेल्ट के लिए कैसे निशान लगाएंगे, तो यहाँ से ऊपर से आपको इंची टेप रखना है। जैसे मैंने आपको बहुत सारी वीडियो में बताया है बेल्ट के लिए निशान लगाना। तो यहाँ पर हम तीन इंच ले रहे हैं। अगर आप जैसे बहुत ज़्यादा कम हाइट वाली लेडीज़ का बना रहे हो तो फिर आपको यहाँ पर साढ़े ग्यारह इंच लेना है। अगर नॉर्मल है तो फिर यहाँ पर आपको साढ़े बारह इंच लेना है, वरना तेरह इंच ले लेना है। इस तरह से ये हमने तेरह इंच पर निशान लगाया। इसके बाद इधर कपड़ा देखना है कितना है, तो इधर चार इंच है। इधर हम क्या करेंगे, एक इंच कम करके निशान लगाएंगे, तीन इंच पर लेंगे। अब हम उसी निशान से इधर साइड को एक लाइन ड्रॉ कर देंगे इस तरह से तिरछे में हल्का सा। ये हमने लाइन ड्रॉ किया। इसके बाद हाफ इंच ऊपर ऐसे उठाना है बेल्ट को और नीचे यहाँ पर हाफ इंच नीचे आना है, ठीक है। और बस ऐसे गोलाई कर लेना है। तो देखो आप इस गोलाई को इस लाइन पे भी मिला सकते हो, वरना आप इस गोलाई को ऐसे भी ले जा सकते हो। तो इस तरह में आपका बेल्ट जो सेफ होता है ना बहुत अच्छा आता है, जो हमारी फिटिंग होती है वो बहुत अच्छी आती है। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर दिया है। तो ये बेल्ट हमारी कट कहाँ से होगी, यहाँ से कट होगी। अब ये वाली लाइन से नहीं कट होगी, यहाँ से कट होगी। अब देखो यहाँ पर हमें फोर टक्स डालने हैं। तो फोर टक्स के लिए हमें क्या करना है, ये जो हमारा शोल्डर है, तो अब अभी तक हम क्या कर रहे थे, शोल्डर का सेंटर लेके बस्ट पॉइंट का निशान लगा रहे थे। लेकिन अगर आप अब शोल्डर का सेंटर लोगे तो क्या होगा, आपकी कटोरी इधर साइड चली जाएगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इधर से गले की साइड से एक इंच छोड़ते हुए ऐसे निशान वो इंची टेप रखना है। देखो यहाँ से लगभग एक इंच छोड़ते हुए हमने इंची टेप रखा। नीचे की साइड आपको बस्ट पॉइंट का निशान लगाना है। तो ये हम दस इंच पर ले रहे हैं। अब हमने क्या करना है, जो हमने ये बस्ट पॉइंट का निशान लगाया है वहीं से हम इधर साइड को डेढ़ डेढ़ इंच छोड़ते हुए चारों टक्स पर निशान लगा देंगे।
तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमारे चारों टक्स कंप्लीट हो गए हैं। हमने सभी को डेढ़ डेढ़ इंच छोड़ते हुए निशान लगा दिया है, एक नीचे साइड, एक फिटिंग साइड और एक आर्म होल साइड, ठीक है। अब इतना करने के बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे। हमारे सारे कम, वो निशान कंप्लीट हो गए हैं, लेकिन हमें यहाँ पर शोल्डर भी डाउन करना होगा। तो शोल्डर हम अपने कॉलर वाले blouse में हो या सूट में हो, तो शोल्डर हमें हमेशा अपने आर्म होल साइड से डाउन करना होता है हाफ इंच। इस तरह से ये हमने हाफ इंच लिया और इधर साइड को हमें तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है ऐसे, यानी कि इधर हमारा पूरा कपड़ा रहेगा, इधर से हमारा हाफ इंच जाएगा, ऐसे हमारा कॉलर कॉलर वाले blouse में हमें शोल्डर डाउन करना होता है इस तरफ से, ठीक है। तो कोई भी साइज हो, हर साइज में हमें इसी तरफ से कॉलर वाले blouse में अपना शोल्डर डाउन करना है। अब हम क्या करेंगे, इसकी ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। तो कटिंग कैसे करनी है, देखो जो हमने यहाँ पर निशान लगाया ना, बाहर वाले निशान से अभी कट करेंगे और अभी हम गला नहीं कट करेंगे, पहले हम बैक पार्ट निकाल लेंगे, उसके बाद गला कट करेंगे। तो यहाँ से अपने कपड़े को खोल लेंगे, बाकी हम कटिंग यहाँ की नहीं करेंगे। तो बस इसकी मैं कटिंग कर लेती हूँ। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से इसकी कटिंग हमने पूरे बाहर से कंप्लीट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, ये अपना बैक पार्ट बाहर निकाल देंगे इस तरह से। अब निकालने के बाद इसको हमको फिर से वैसे ही फोल्ड करके रखना है। हाफ इंच अंदर की साइड जो हमने शोल्डर डाउन किया है, वो सॉरी आर्म होल, उसे हम कट कर देंगे और यहाँ पर अपना गला कट कर लेंगे और यहाँ पर आप बेल्ट भी कट कर सकते हो। तो बस इसे हम कट कर लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने अपना गला कट कर लिया है, बेल्ट भी कट कर लिया है और यहाँ पर हमने अपना आर्म होल भी कट कर लिया है। अब इसके बाद इसको हम पूरा ओपन करके ऐसे रखेंगे। रखने के बाद जैसे हमने इधर टक्स लगाया है, सेम ऐसे ही इधर भी लगाना है। तो बस इन्हीं को हम ऐसे छाप लेंगे। तो थोड़ा सा डार्क कर लीजिएगा आप चौक से। तो देखो इस तरह से ये हमने इधर छाप लिया है। अगर यहाँ पर थोड़ा सा डार्क कर लेते तो और ज़्यादा अच्छे से दिखाई देता आप लोगों को, लेकिन मुझे यहाँ पर अच्छे से समझ में आ रहा है। तो जब आप करोगे तो आपको भी यहाँ पर समझ में आएगा। लेकिन अगर आपको यहाँ पर छप नहीं रहा है तो आप सेम मेजरमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पर आप लगा भी सकते हो निशान। तो इस तरह से ये हमारे चारों टक्स कंप्लीट हो गए हैं। अब हम इसको क्या करेंगे, बिल्कुल बीच से सेंटर से यहाँ पर हमें इसे कट कर लेना है इस तरह से। तो देखो इस तरह से ये हमारा पूरा फ्रंट पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको साइड में रख देते हैं। अब फ्रंट पार्ट कट करने के बाद हम यहाँ पर अपना बैक पार्ट ले लेते हैं। तो इसको वैसे ही फोल्ड करके रखना है बराबर से, जैसे हमने इसको बाहर निकाला था। अब निकालने के बाद यहाँ पर हमें अपने डॉट के निशान लगाना है। तो कपड़े के बंद भाग से हम चार इंच लेंगे और ऊपर की साइड भी हमें चार इंच लेना है। साढ़े चार इंच मैं कर दे रही हूँ क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा लेंथ में blouse है। अब हम सेम ऐसे ही दूसरे साइड भी करेंगे, चार इंच और साढ़े चार इंच, यानी कि कपड़े के बंद भाग से चार इंच और ऊपर के साइड साढ़े चार इंच।
तो इस तरह से ये हमारे दोनों डॉट कंप्लीट हो गए हैं। अब इसके बाद यहाँ पर हमें अपना गला कंप्लीट करना होगा। तो देखो गले के लिए हमने तीन इंच पर निशान लगाया था फ्रंट पार्ट में, तो हमें बैक पार्ट में भी तीन इंच पर निशान लगाना है। अब इसके बाद नीचे की साइड are मतलब गला कितना लेना है, तो गले में हमें गोलाई यहाँ पर देखो यहाँ पर हमें कॉलर लगानी है तो हम लेंथ तो ज़्यादा लेंगे नहीं, तो यहाँ पर हमें सिर्फ डेढ़ इंच पर गोलाई करनी होती है। ये हमने डेढ़ इंच पर निशान लगाया और इधर साइड को एक लाइन खींच देंगे इस तरह से, और हाफ इंच पर यहाँ पर ऐसे निशान लगाएंगे और गोलाई कर लेंगे ऐसे, और बस इसकी हम यहाँ पर कटिंग कर देंगे। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमारा बैक पार्ट भी कंप्लीट हो गया। तो हमें बैक पार्ट में जितने कटिंग करने थे हमने वो कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हम अपनी कॉलर निकाल लेंगे। तो कॉलर के लिए हमें क्या करना है, ये है हमारा कपड़ा, ठीक है। तो देखो अगर आप यहाँ पर जितनी भी चौड़ाई में कॉलर लगाना चाहते हो तो उतने ही चौड़ाई में आप यहाँ पर पेपर पेस्टिंग ले लीजिएगा। तो देखो ये जो पेपर पेस्टिंग है ये हमारा प्रेस करने वाला है, यानी कि ये चिपकाने वाला है, और एक आता है जो बिना चिपकाने वाला होता है तो उससे भी कॉलर बन जाती है, लेकिन अच्छी फिनिशिंग नहीं आती है। अगर आप कॉलर वाला blouse बना रहे हो तो आपको ये वाला पेपर पेस्टिंग ज़्यादा सही रहता है, जिससे अच्छी सी फिनिशिंग आती है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसकी लेंथ लेंगे, तो मतलब इसे हमें तैयार कितना रखना है, तो ज़्यादा चौड़ी में अगर आप रखना चाहते हो तो उसी हिसाब से लीजिएगा। यहाँ पे मुझे ज़्यादा चौड़ाई में नहीं रखना है, मुझे सिर्फ डेढ़ इंच पर रखना है। तो हम यहाँ पर डेढ़ डेढ़ इंच पर पूरे में निशान लगा लेंगे इस तरह से। तो देखो डेढ़ डेढ़ इंच पर निशान लगाने के बाद मैंने यहाँ पर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब हम इसको ऐसे ही कट भी कर देंगे। तो इस तरह से ये मैंने कट कर दिया है। अब कट करने के बाद हमको इसकी लंबाई कितनी लेनी होती है, तो देखो यहाँ पर आपको लंबाई चौदह इंच का अगर रखोगे तो आपके जो blouse की कॉलर होती है ना वो परफेक्ट बन के तैयार होगी। अगर आप जैसे बहुत कम हेल्दी लेडीज़ का बना रहे हो, जैसे अगर वो पतली दुबली है तो फिर आप वहाँ पर तेरह इंच कर सकते हो, लेकिन अगर हेल्दी लेडीज़ है, नॉर्मल लेडीज़ है तो आप यहाँ पर चौदह इंच की कॉलर लेना तो बहुत अच्छी परफेक्ट तरीके से आपकी कॉलर बिल्कुल बन के तैयार होगी। तो मैं यहाँ पर चौदह इंच की ले रही हूँ। तो यहाँ पर ये हमारा इतना आ रहा है, तो इस तरह से यहाँ पर हमें निशान लगा देना है और इतना ही हम कट कर देंगे इससे बराबर से। अब इसको कट करने के बाद यहाँ पर हमको क्या करना होता है, इनको दोनों को ऐसे पकड़ेंगे। पकड़ने के बाद यहाँ पर हल्की सी गोलाई करनी होती है, क्योंकि हमारे कॉलर इस तरह से खड़े में आगे की साइड नहीं रहती, हल्का गोलाई रहती है। तो बस इस तरह से यहाँ पर गोलाई करना है और इसे कट कर देना है। तो दोनों कपड़े को टू फोल्ड, मतलब दोनों बकरम जो है हमारे पेपर पेस्टिंग, इनको दोनों को ऐसे बराबर से पकड़ना है, जिससे हमारे दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर आए।
तो फ्रेंड्स इस तरह से ये मैंने इसकी कटिंग कर लिया है, ये हमारी कॉलर कंप्लीट हो गई है। अब हमको इसके लिए कपड़ा कितना चाहिए होता है, तो जितनी हमारी कॉलर है इससे हमें दोगुना कपड़ा चाहिए होता है। जैसे हमने इसको ऐसे रखना है, इधर साइड हमें हाफ इंच लगभग कपड़ा बचा के रखना है। तो जो हमारा ये कपड़े का बंद भाग होगा, यानी कि ये जो साइड होगा गोलाई वाला, उसको हमको इधर रखना है और इधर नीचे की साइड हमें हाफ इंच कपड़ा बचा के रखना है। इसके बाद उतना ही कपड़ा हम इधर भी लेंगे, यानी कि ये हमारा टू फोल्ड में होके उतना ही कपड़ा आ जाए। तो जो इतना कपड़ा है हमारा, तो ये हम पूरा कपड़ा इतना रख लेते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ आपको कपड़ा कितना लेना है पूरा। तो यहाँ पर आपको जैसे जितनी कॉलर है, ये हमारी कॉलर कितनी है, डेढ़ इंच की है। तो जितनी भी कॉलर आपको चौड़ाई में बनानी है उसमें से आप हाफ इंच प्लस करके ले लो, ठीक है। क्योंकि हाफ इंच हमने एक साइड को लिया, अब जैसे हमने हाफ इंच लिया डेढ़ इंच, तो हमारा ये दो इंच आया, ठीक है। अब हम दो इंच का हम दो भाग करेंगे, यानी कि हमको यहाँ पर चार इंच लेना है, उसका हम डबल करके कपड़ा लेंगे। तो बस यहाँ से हमको चार इंच पर कपड़ा लेना है। तो मैं इसे, ये पतला है तो इसे ये मैं कट नहीं करूँगी, बस बराबर से इसके इतना हम कट कर लेंगे। तो इधर साइड भी हमें हाफ हाफ इंच दोनों साइड बचा के कपड़े को कट करना है। तो ये हमारे कॉलर के लिए भी कपड़ा कट हो चुका है। तो अब हम कॉलर में करेंगे क्या, इसको हम ऐसे ही रखेंगे। तो देखो यहाँ पर जो हमारा उल्टा साइड है ना, जो उल्टा कपड़े का है भाग, वहाँ पर हमको इसको कॉलर का रखना है। सीधा साइड कपड़े का हमारा इधर है और उल्टा साइड इधर है। उल्टे साइड में हमने अपने कॉलर वाले पेपर को रखा हुआ है और जो चिपकाने वाला पेपर है ना उसको हमने नीचे की साइड को रखा हुआ है। बस यहाँ पर हम क्या करेंगे, प्रेस लगा लेंगे। तो इससे ये हमारा पेपर पेस्टिंग जो है यहीं पर चिपक जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम प्रेस लगा के फिर जब इस सिलाई वाली वीडियो में मिलेंगे ना, तो इसमें मैं प्रेस लगा के मिलूंगी। उसके बाद हम लोग इसकी सिलाई कैसे करेंगे वो सीखेंगे। तो इसको हम साइड में रखते हैं। अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने आपको स्लीव्स के लिए बताया था कि हम हाफ मीटर यानी कि आधा मीटर हम अलग से कपड़ा लेंगे, क्योंकि आधे मीटर में हमारा फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट हो गया और कॉलर वगैरह सारा कुछ निकल आया है। तो हमें स्लीव्स फुल बनानी है, इसलिए मैंने यहाँ पर अलग से कपड़ा लिया हुआ है। तो देखो इसको मैंने चार फोल्ड में करके रखा हुआ है। पहले पूरा ओपन करके दिखा देती हूँ जिससे आपको स्लीव्स कट करना अच्छे से आ जाए। तो देखो फ्रेंड्स, ये हमारा जो कपड़ा है आधा मीटर, इसको हमने टू फोल्ड में करके रखा हुआ है। ये देख सकते हो आप, ये हमारा बंद भाग है और ये बाकी सारे भाग हमारे खुले भाग हैं। अब हम फिर से इसको एक बार फोल्ड कर लेंगे तो यहाँ से हमारी दोनों स्लीव्स निकल के आएगी। तो हमने इस तरह से फोल्ड किया, ये हमारा चार फोल्ड में कपड़ा हो गया।
तो ऐसे हमने रखा। रखने के बाद अब हमको क्या करना है, इसकी लेंथ लेनी है। तो आपको जितनी भी तैयार लेंथ चाहिए blouse की, वो सॉरी स्लीव्स की, उसमें से आपको यहाँ पर डेढ़ इंच प्लस करके लेना है, क्योंकि एक इंच हमारा आगे की साइड बॉटम फोल्ड होगा और हाफ इंच यहाँ पर हमारा blouse में जब जुड़ेगा आर्म होल में वहाँ लगेगा। तो जैसे हमें यहाँ पर तैयार चाहिए साढ़े अठारह इंच की स्लीव्स, तो यहाँ पर हम डेढ़ इंच प्लस करके लेंगे तो कितना आएगा हमारा बीस इंच आ जाएगा। तो ये हमने पूरा बीस इंच कपड़ा लिया हुआ है, ठीक है। इतनी ही हमारी स्लीव्स तैयार होगी इस कपड़े से। अब हमने ये अपनी लेंथ तो ले ली। अब इसके बाद यहाँ पर जो हमारा आर्म होल साइड जुड़ता है उसकी लेंथ हमें कितनी लेनी है, तो देखो blouse का हमें जो भी साइज है, जैसे मैंने आपको बताया कटिंग करते समय ये हमारा चालीस साइज का blouse है, तो हम उसका चौथा भाग करके लेंगे। जो भी साइज है आपका उसको हमें चौथा भाग करके लेना है। तो यहाँ पर हमारा दस इंच आएगा, चालीस का दस इंच आएगा। तो हमने यहाँ पर चौथा भाग करके लिया, दस इंच पर ये निशान लगाया। अब जो ये निशान लगाया है फ्रेंड्स, इसके बाद यहाँ से हमको क्या करना है, तीन इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि ये हमारी फुल स्लीव्स है तो इसलिए हमें यहाँ पर तीन इंच पर गोलाई करनी है। अब उसी निशान से इधर साइड को एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर दिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें हल्का सा एस आकार का शेप देना होगा। तो एस हमारा कैसे बनेगा, ऐसे बनेगा। जो हमारा हल्का सा इधर साइड अंदर की साइड कपड़ा आएगा नीचे की साइड में, और ऊपर की साइड में ऐसे गोलाई में आएगा। तो बस यहाँ पर हल्की सी गोलाई कर लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने यहाँ पर हल्की सी गोलाई कर दिया है। अब इसके बाद आगे की साइड हमें बॉटम का निशान लगाना है। तो बॉटम है हमारा यहाँ पर साढ़े पाँच इंच। इसके बाद यहाँ पर हम डेढ़ इंच मार्जिन लेंगे। तो इस तरह से ये हमने दो निशान लगाया। अब मार्जिन वाले निशान से यहाँ पर हमें तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है। तो देखो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर दिया है। एक हमने मार्जिन वाली ड्रॉ किया है, एक हमें फिटिंग वाली ड्रॉ करना है। तो इधर साइड लगभग एक इंच कपड़ा छोड़ते हुए हमें ये निशान लगाना है और यहाँ पर आगे जो हमने फिटिंग वाली लाइन निशान लगाया है वहीं पर हमें ये लाइन मिला देनी है। तो इस तरह से ये हमने मिला दिया। अब हम इसकी बाहर से पूरी कटिंग कर लेंगे। तो इसे मैं कट कर लेती हूँ। तो देखो फ्रेंड्स इसकी मैंने पूरी कटिंग कर लिया है। अब हम इसको क्या करेंगे, दोनों स्लीव्स को ऐसे पकड़ेंगे। पकड़ने के बाद इसको हम पूरा ओपन कर लेंगे इस तरह से। तो ये हमारी स्लीव्स कट हुई है। अब ओपन करने के बाद यहाँ पर हमको एक साइड यानी कि ये जो हमारी स्लीव्स है ना, इसका हमें दोनों स्लीव्स हमने बराबर रखनी है। तो ये ध्यान रखना है कि दोनों का हमारा स्लीव्स जो है दोनों सीधा साइड अंदर की तरफ होना चाहिए और उल्टा साइड बाहर की तरफ, या फिर उल्टा साइड दोनों का अंदर साइड होना चाहिए और बाहर की साइड दोनों सीधा साइड। तब हमें यहाँ पर ये वाला छांट लगाना है, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। अब हम आधा लेंगे, यानी कि इसका जो है हमारा इसका आधा आधे का सेंटर लेंगे। तो ये हमारे आधे का सेंटर क्या हुआ, यहाँ पे आया।
तो इसको हम क्या करेंगे, हाफ इंच अंदर की साइड डाउन करेंगे। ऐसे हाफ इंच अंदर की साइड निशान लगाया और बस यहाँ पर ऐसे ही गोलाई कर लेनी है और इसकी कटिंग कर लेना है। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये मैंने इसको कट कर लिया है। तो ये हमारी स्लीव्स की पूरी गोलाई कंप्लीट हो गई है, हमारी पूरी स्लीव्स कंप्लीट हो गई है। तो अब हम इसको साइड में रख देते हैं। तो देखो आपका जो भी कपड़ा का उल्टा भाग है उधर लिख लीजिएगा, जिससे कि आपकी स्लीव्स कभी गलती से इधर उधर की नहीं बनेगी, दोनों स्लीव्स सीधे सीधे ही बनेंगी। तो इस तरह से ये हमारी स्लीव्स की भी कटिंग हो गई है। तो फ्रेंड्स देखो जो भी हमारा कपड़ा बचा हुआ है, यहाँ से मैंने हुक पट्टी और आई पट्टी निकाल लिया है दो, तो यहाँ से हमारी हुक पट्टी और आई पट्टी हो जाएगी। अब फ्रेंड्स हुक पट्टी और आई पट्टी निकालने के बाद जो हमारा यहाँ पर जो फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट कट करने के बाद जो कपड़ा बचा हुआ था, तो यहाँ से हम अपने गले की पाइपिंग निकाल लेंगे। तो फ्रंट पार्ट में हमें अपने गले के लिए चाहिए कपड़ा पाइपिंग के लिए, तो और एक पट्टी हम यहाँ से निकाल लेंगे इस तरह से। तो दो पट्टियाँ हम निकाल लेंगे। तो देखो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने दो पट्टियां निकाल लिया है अपने पाइपिंग के लिए भी। अब हमें जितने भी कपड़े चाहिए थे हमने सारे निकाल लिया है। तो फ्रेंड्स देखो जितने भी हमें पीस निकालने थे अपने blouse के लिए हमने सारे पीस निकाल लिया है। अब बस हम इतने में ही अपने blouse की सिलाई सीखेंगे। तो अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इन सारे पीस को जोड़ना सीखेंगे कि किस तरह से हमें सिलाई लगानी होती है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। मैं इसमें प्रेस भी लगा लूँगी, तब आपको वहाँ पर मिलूंगी, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा।